क्लिक अन सब्सक्राइब बटन प्रेस ऑन बैल आइकन बताऊंगा जैसे मेरे आरे एसे कि ऐसे आपके भी आ सकते हैं जैसे में आपको बोलता हूँ कि वीडियो के अंदर दोंगा तो फ्रेंट्स मैं आपको बोलता हूँ कि वीडियो पूरा देखो अगर Skip करो हुँ तो आपको समझने में तो ठोड़ी हो सकती है तो चले फ्रेंट अब आपको सबसे पहले मॉनिटाइजेशन की टैप पे जाना है यहां पर आपको तीन तरह एक उप्शन दिखेंगे वीडियो एड़िटाइजिंग मर्चनडाइज और एक सूपर तो फ्रेंट्स आपको यहां पर जाना है मर्चनडाइज के उप कर रहे है जो उपर आप देख सकते हैं मैंने इस बटन को ओन कर रहा है इसलिए मेरे सारे जो प्रोड़क्स है वो शो रहे हैं यूट्यूब के अंदर और हर वीडियो के नीचे अगर मैं इसे ओफ कर दूँगा तो यह शो नहीं होगा और जो फ्रेंट्स आप देख सकते हो मैंने मेरे प्रोड़क्स को यहाँ पर और्गनाईज कर रहा है पहले कौन सा आएगा फिर दूसरा कौन सा आएगा तो यही मेरे वीडियो के नीचे इसी तरीके से यहाँ पी शो होता है अब फ्रेंट्स मैं आपको बताता हूँ कि आपके भी एक इस तरीके से आ सकता है तो तो ये friends आप देख सकते हो कि जहां पर organize है उसके नीचे blue blue color के अंदर लिखा हुआ है on t-spearing तो friends आपको भी यहाँ पर सबसे पहले Google के अंदर आपको t-spearing सर्च करके उसके उपर एक account बना लेना है और मैंने वहाँ पर t-spearing.com को उपन के तो friends सबसे पहले आपको यहाँ पर account बना लेना है account बनाने के बाद आपको सबसे पहले t-spearing की setting के अंदर जाना है friends setting के अंदर जाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर YouTube की t-spearing store ID आईगी friends अभी ID मेरे हाँ पर active आ रहे है green के अंदर लिखा हुआ आपके यहाँ पर inactive आएगा orange color में लिखा हुआ friends यहाँ पर कुछ number लिखे है मैं जिनको मैं hide कर रहा हूँ तो आपको उन numbers को t-spearing से copy कर रहा है और यहाँ पर YouTube के अंदर जैसे आप merchandise के option को open करोगे तो यहाँ पर एक छोटा सा box आ जाएगा जो आपसे यह है ID मांगेगा तो आपको उस ID को यहाँ पर paste कर देना है और जैसे आप connect के उपर click करोगे तो friends नीचे कुछ इस तरीके से आपके यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा यह friends आप देख सकते हो कि T-Sparing ID connected यह friends यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ जाएगा और disconnect का भी हमार सामने एक option आ जाएगा तो friends आगे disconnect का option आ जाता है और आपकी T-Sparing ID अगर YouTube के merchandise के अंदर शो हो रही है तो friends समझ जाएगा कि आपका successfully connect हो गया account आप friends आपको एक design बना लेनी है कोई सी भी जैसे कि यहाँ पर buy sell के तो option आएगे तो sell के ओपर click कर दीजिए sell का मतलब है कि हमें बेचने के लिए design बनानी है buy का मतलब होता है कि आपको खुद को purchase करने के लिए आप friends आप selling के लिए आप जो भी product बनाओगी design करोगे तो नीचे आपको profit भी लिखा हुआ आ जाएगा कि अगर आप इस t-shirt को design करते है तो इसके ओपर आपके जो भी selling होगी उसके ओपर आपकी कितना बचेगा तो सारी details इसके अंदर आ जाएगी तो friends कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर products को design कर लेना है design करने बाद आपको यहाँ पर setting के अंदर storefront के option के अंदर जाना है friends यहाँ पर मेरा पहले से एक store बनावा है गुरुजी गयान नाम का तो friends आपको यहाँ पर एक store नया बना लेना है यहाँ आप देख सकते हों यहाँ पर create new storefront का option हमार सामने यहाँ पर आ रहा है right के अंदर तो friends आपको भी इसके ओपर click करके एक यहाँ पर नया store बना लेना है friends आपके यहाँ पर by default कुछ भी आपके channel का name का store भी नहीं आएगा तो आपको यहाँ पर पूरा store खुद को बनाना है friends easy है कुछ भी नहीं है बस only name देना है और products उसके अंदर add गाने friends आप जैसे जैसे आप products को टी स्पेरिंग के अंदर design करते जाओगे यहाँ पर आपके store के अंदर products automatically add हो जाएंगे तो friends उसके बाद एक से दो दिन लगेंगे YouTube के अंदर भी यहाँ पर आपके product show होने लग जाएंगे बस आपको फिर organize के उपर क्लिक करना है और किस तरीके से आपको अपने वीडियो के निचे दिखाना है उस आपको उन products को one by one select करके यहाँ पर save कर देना है तो friends कुछ इस तरीके से आप अपने हर वीडियो के निचे अपने products को show करवा सकते हो और friends इनकी selling के उपर आपको अच्छा गास है आपके commission भी मिलेगा तर आपको और आपको आपको एपने ऊफस्ट को आपको आपने कान्पों केडास है क्ष्बाद बीप भीमादे शापको जया क्वादे लूता है